उत्तर प्रदेश का क्या कहता है चुनावी सर्वे ओपिनियन पोल, लॉकडाउन के बाद उत्तर प्रदेश में किसकी बनेगी सरकार, क्या कहता है ओपिनियन पोल। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा ओपिनियन पोल सामने आ चुका है। कुल 403 सीट यहां पर आती हैं उत्तर प्रदेश से, और उत्तर प्रदेश से पहले यहां पर कुछ राज्यों में बीजेपी ने पलटवार किया है। इसके अलावा मध्य प्रदेश में अब बीजेपी की सरकार बन चुकी है, तो क्या उत्तर प्रदेश में इसका असर देखने को मिलेगा? इससे पहले बिहार, पश्चिम बंगाल और फिर उत्तर प्रदेश का यहां पर चुनाव होने हैं, लेकिन क्या कहता है उत्तर प्रदेश का ये महासर्वे, लॉकडाउन के पहले का ये महासर्वे है, ये आंकड़े पहले के हैं, लेकिन लॉकडाउन के बाद क्या आंकड़े बनेंगे, लेकिन इससे पहले आपको कुछ पहले आंकड़े दिखाते हैं और लॉकडाउन के बाद का सर्वे आपको आगे यहाँ पर दिखाएंगे। बता दें कि इस बार अखिलेश यादव इस बार 350 सीटों का लक्ष्य लेकर चल रहे हैं, तो वही बीजेपी इस बार इन पार्टियों की जमानत जब्त करने के फ्राक में चल रही है। वही कांग्रेस वाड्रा के नेतृत्व में कांग्रेस उत्तर प्रदेश के लिए मुख्यमंत्री के तौर पर नजर भी आ सकती हैं। 2012 के आंकड़े आपको दिखाएं तो यहां पर समाजवादी पार्टी ने यहां पर 224 सीटें हासिल करते हुए 5 साल तक अखिलेश यादव ने सरकार अच्छी खासी चलाई, लेकिन 2017 में एक तरफा जीत यहां पर बीजेपी को मिली। इसका श्रेय जाता है प्रधानमंत्री मोदी जी की जो लहर थी उसमें कहीं ना कहीं बीजेपी उत्तर प्रदेश में एक तरफा जीती। लेकिन 2022 के लिए क्या आंकड़े यहां पर निकल कर आ रहे हैं, ये सर्वे पहले का है, फिर भी आपको बता दें, अगर यहां पर कुछ आंकड़े आपको दिखाएं तो यहां पर अगर आंकड़े वोटर के हिसाब से दिखाएं कि किस प्रकार के वोटर किसके पक्ष में हैं, आंकड़े बदल भी सकते हैं आने वाले चुनाव के लिए। एसपी के लिए अगर देखें तो यादव वोटर 75% सपोर्ट करते हैं, बीएसपी के लिए यहाँ पर 4, बीजेपी को 14, कांग्रेस को 5% सपोर्ट करते हैं। मुस्लिम वोटर अगर देखें तो मुस्लिम वोटर यहाँ पर एसपी के लिए 54%, बीएसपी के लिए 14, बीजेपी को 9, कांग्रेस को 7% यहाँ सपोर्ट करते हैं। आंकड़ों में फेरबदल भी हो सकता है आने वाले समय में, लेकिन ये आंकड़े आपको दिखा रहे हैं। देखिए एसपी की अगर बात करें तो 12%, अगर सवर्ण वोटर की बात करें तो बीएसपी को 8, बीजेपी को 55% लोग सपोर्ट करते हैं, कांग्रेस को 10%। देखिए अन्य ओबीसी वोटर किसके साथ है, एसपी के साथ 23%, बीएसपी के साथ 20, बीजेपी को 34 और कांग्रेस को 10% सपोर्ट करते हैं। जाटा वोटर किसके साथ है, एसपी के साथ 7 और यहाँ पर बीएसपी को 74% यहाँ पर सपोर्ट करते हैं यादव वोटर, और बीजेपी को 8, कांग्रेस को 4% सपोर्ट करते हैं। अन्य दलित वोटर किसके साथ है, देखिए 16% एसपी के साथ, बीएसपी के साथ 56%, बीजेपी के साथ यहाँ पर 13 तो कांग्रेस के साथ 11% यहाँ पर लोग उनको यहाँ पर सपोर्ट करते हैं। इसके अलावा किस इलाके में किसका दबदबा है ये आंकड़े भी आपको दिखा दें, ये पहले के आंकड़े हैं आपको बता दें, लेकिन ये आंकड़े 2022 में देखने को मिल सकते हैं। एसपी देखें, पूर्वी जो यूपी है वहां पर देखें, एसपी की अगर देखें तो 35% लोग सपोर्ट करते हैं, बीजेपी को 30%, बीएसपी को यहाँ पर 18% लोग सपोर्ट करते हैं। किस इलाके में किसका दबदबा, पश्चिमी अगर यूपी की बात करें तो बीजेपी को 37, एसपी को 16, बीएसपी को 12% लोग सपोर्ट करते हैं। अब कामकाज किसका पसंद रहा? देखिए बता दें कि ये तीनों मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और मायावती को छोड़कर बाकी दो मुख्यमंत्री ऐसे हैं जो 5 साल का कार्यकाल पूरा करने वाले हैं। अगर बात करें तो 46% लोग यहाँ पर अखिलेश यादव को पसंद करते हैं कामकाज के तौर पर, योगी आदित्यनाथ को 35। फिर भी आपको बता दें कि ये सर्वे जो है पहले का है, लॉकडाउन के बाद यहाँ पर काफी बदलने देखने को मिल सकते हैं। युवाओं में सबसे लोकप्रिय कौन है? 48% यहाँ पर योगी आदित्यनाथ, 52% लोग अखिलेश यादव को यहाँ पर मानते हैं। कानून व्यवस्था में सबसे अच्छी सरकार किसने चलाई, इस पर जो है 48% मायावती को लोग सपोर्ट करते हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा मतलब कि यहाँ पर कार्यकाल 5 साल का कार्यकाल मुख्यमंत्री के तौर पर किसने पूरा किया है, ऐसे कौन कौन से मुख्यमंत्री, उसके आंकड़े भी आपके सामने हैं। 1 साल 201 दिन तक मुख्यमंत्री रहे हैं। 3 साल यहाँ पर अगर बात करें तो मुलायम सिंह जो है इन्होंने 5 साल का कार्यकाल एक भी बार पूरा नहीं किया अपने कार्यकाल में। वहीं अगर बात करें तो राजनाथ सिंह का नाम भी आता है, इन्होंने 1 साल 131 दिन तक के ही यूपी के मुख्यमंत्री रहे। वही बात करें मायावती के लिए तो मायावती सबसे ज्यादा 4 बार यहाँ की मुख्यमंत्री बनी, लेकिन 4 बार में से एक भी बार उन्होंने 5 साल का कार्यकाल पूरा नहीं किया है। इसके अलावा अखिलेश यादव 2012 में जीते और 5 साल 4 दिन तक के मुख्यमंत्री वो रहे, लेकिन 2022 में क्या उनकी वापसी होगी, ये बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन यहाँ पर अगर बात करें तो अभी अगर इस तरीके से जो आंकड़े निकल कर आ रहे हैं, जो सर्वे है उसके आंकड़े आकर दिखाएं आपको, तो लोकसभा में जो आंकड़े देखने को मिले 2019 में एक तरफा जीत यहाँ पर देखने को मिली। यहाँ पर अगर बात करें तो बीजेपी को काफी ज्यादा सीटें उत्तर प्रदेश से लेकर कर आई और उत्तर प्रदेश वो राज्य होता है जहां से केंद्र की तरफ सरकार जाती है, उत्तर प्रदेश काफी महत्वपूर्ण भूमिका में रहा। लेकिन 2022 में क्या कुछ आंकड़े बन सकते हैं, काफी कुछ मुद्दे अब सामने निकल कर आ रहे हैं, जिनमें अगर बात करें तो जिस प्रकार से देश के अंदर कई ऐसे मुद्दे रहे जिनमें एनआरसी को लेकर जो मुद्दा रहा है, यहाँ राम मंदिर को मुद्दा भी काफी चर्चित रहा था। इसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें तो अब जो नया मुद्दा बन सकता है वो है कि जो यहाँ पर लॉकडाउन है, उस तरह के कई और भी यहाँ पर मुद्दे बन सकते हैं। इसको लेकर भी राजनीतिक दल जो है, विपक्षी दल यहाँ पर सवाल उठा रहे हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव 2022-23 के गठन पर मतलब कि गठबंधन किसके साथ सबसे अच्छा हो सकता है, एसपी बीएसपी 11% लोग मानते हैं, कांग्रेस और जो सपा है उसका गठबंधन लगभग तय माना जा रहा है, 65% लोग उसके पक्ष में है, बीएसपी कांग्रेस 5% लोग यहाँ पर सपोर्ट करते हैं। अगर बात करें तो प्रियंका गांधी विधानसभा चुनाव 2022 में कांग्रेस कुछ बड़ा कर पाएगी, इस पर हाँ कहने वाले लोगों की जो ज्यादातर लोग मानते हैं कि प्रियंका गांधी अगर मुख्यमंत्री के तौर पर उत्तर प्रदेश में उतरती हैं तो फिर वो कहीं ना कहीं कुछ कर सकती हैं, ऐसा ही यहाँ पर जानकारी निकल कर आ रही। 2022 के लिए जो सर्वे किया गया इससे पहले का 403 में से 202 सीटों पर पूर्ण बहुमत की सरकार आ जाती है। और इस पर क्या कहते हैं आंकड़े, 2017 में भारतीय जनता पार्टी एक तरफा जीती, 312 सीटें यहाँ पर हासिल की। वहीं बहुजन समाज पार्टी ने 19 और समाजवादी पार्टी ने यहाँ पर 47, तो कांग्रेस ने सिर्फ 7 सीटें ही हासिल की। लेकिन 7 सीटें हासिल करने वाली कांग्रेस क्या यूपी में अपनी सरकार बना पाएगी, इस पर क्या कहता है सर्वे, आप देख सकते हैं। आंकड़े आपके सामने हैं, आंकड़े आने वाले समय में बदल भी सकते हैं, आंकड़े कुछ दिन पहले के हैं लेकिन आंकड़े आपके सामने हैं। इस तरह की जो तस्वीर है वो बन सकती है 2022 इलेक्शन के लिए। देखिए सपा के लिए 50 सीटें यहाँ पर आ सकती हैं। हालांकि अगर यहाँ पर कुछ जो नुकसान यहाँ पर सपा को हो रहा है वो कहीं ना कहीं अजहरुद्दीन ओवैसी की जो पार्टी है वो चुनावी मैदान में उतरती है, तो जो वोट शेयर है सपा का वो कट रहा है, इस कारण से जो है नुकसान यहाँ पर दिखाई दे रहा है। भाजपा के लिए जो है 270 सीटें प्लस या माइनस सीटें हो सकती हैं। वहीं अगर बात करें तो बीएसपी के लिए 36 सीटें, कांग्रेस 7 से 22 सीटों तक पहुंच रही है, लेकिन सरकार बनाने के जो आंकड़ा वो काफी पीछे है। और यहां पर अगर बात करें तो अन्य के खाते में 15 सीट आ सकती हैं। तो दोस्तों ये उत्तर प्रदेश का ओपिनियन पोल है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आने वाले समय में किस प्रकार से चुनावी प्रचार होंगे, किस प्रकार से गठबंधन होते हैं, उसके बाद आंकड़े में कुछ यहाँ पर फेरबदल भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि अभी काफी समय है। तो अगर आप इस तरह की और भी जानकारी पाना चाहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली जानकारी का नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलता रहे।